हेलो फ्रेंड्स, आज के क्लास में हम लोग देखेंगे पेटीएम के वेबसाइट में Data Tampering होता है या नहीं होता है। मुझे तो मालूम है कि डेटा पेटीएम के वेबसाइट में vulnerability नहीं है Data Tampering का, ठीक है। तो अभी हम लोग करके देखेंगे कि जिस वेबसाइट में Data Tampering का vulnerability नहीं होता है ना, उसमें क्या प्रॉब्लम होता है, क्या शो नहीं करता है, लाइक किस टाइप का एरर आता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि Data Tampering होता है या नहीं होता है पेटीएम में। तो सबसे पहला मैं क्या करता हूँ कि रिचार्ज पे जाता हूँ और रिचार्ज में जाता हूँ, ओके, ये पेटीएम का है, मैं अपना नंबर डाल दिया, ऑटो ऑटोमेटिक ले लिया और वन थाउजेंड पे लेता हूँ, तो ठीक है। और मैं यहाँ पे करता हूँ इंटरसेप्ट ऑन कर देता हूँ, ये स्टॉप हो गया, मैं इसको प्रोसीड टू रिचार्ज करता हूँ <clears throat> और यहाँ पे मेरे पास आ चुका है। यहाँ पे आप देखिए, तो मुझे वन थाउजेंड का वैल्यू देखना है, चेक करना है, तो मैं क्या करता हूँ वन थाउजेंड वैल्यू को मैं यहाँ पे सर्च बार में सर्च कर लेता हूँ। कहाँ पे मिलता है, मैग्नीफायर ऑन कर देता हूँ मैं आपको, और मैं दिखाता हूँ। मैंने मैग्नीफायर ऑन कर दिया और यहाँ पे वन थाउजेंड मैं सर्च पे डाल देता हूँ, तो जहाँ भी ये होगा ऑटोमेटिक दिख जाएगा, क्योंकि मुझे देखना नहीं पड़ेगा। और यहाँ सो जाए, यहाँ पे कहीं नहीं दिख रहा है, मैं फॉरवर्ड कर देता हूँ, ओके। यहाँ पे मैंने फॉरवर्ड कर दिया एक बार और, तो यहाँ पे देख सकते हैं खुद यहाँ पे वन थाउजेंड शो करके दिख दिया। देख रहे हैं यहाँ पे वन थाउजेंड दिख रहा है, यहाँ पे मैंने सर्च किया तो वन थाउजेंड यहाँ शो कर दिया। <clears throat> तो यहाँ मैं सिंपल सा वन थाउजेंड को क्या करता हूँ, टेन रुपीज़ कर देता हूँ, ठीक है। आप देखता हूँ कि मेरे यहाँ मेरा नंबर शो हो रहा है और प्राइस दिख रहा है, और मैं क्या करता हूँ इसको फॉरवर्ड करके इंटरसेप्ट को ऑफ कर देता हूँ, और मैं देखता हूँ यहाँ पे आके, यहाँ पे देख सकते हैं ये चेंज हो गया है, प्राइस Tampering काम कर रहा है, लेकिन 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 यहाँ पे आप देखिए ये पेटीएम में vulnerability नहीं है, इसलिए यहाँ पे हज़ार रुपये का रिचार्ज दस रुपये में नहीं हो रहा है। यहाँ पे ये चीज़ देखिए आप, ओके। तो यहाँ पे हम लोग देखिए लाइक दस रुपया में यहाँ पे हो रहा है, दस का दस रुपये में दस ही का रिचार्ज हो रहा है, लेकिन प्राइस चेंज हो गया। मैंने एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, लेकिन रियल में प्राइस चेंज हो गया। तो मैं यहाँ पे कुछ अपना दिमाग लगाता हूँ, थोड़ा सा और दिमाग लगाता हूँ। <clears throat> मैं बैक आया, ठीक है, और मैं अपना फिर से यहाँ पे नंबर डाला, ओके, और मैं अपने नंबर को हाइड कर दिया हूँ क्योंकि यहाँ पे बहुत सारा नंबर मेरा दिख रहा है। और मैं क्या करता हूँ वन थाउजेंड डालता फिर से, ओके, रिचार्ज यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे सीधा पेमेंट गेटवे पे ले गया, ठीक है। लेकिन मुझे यहाँ पे नहीं आना है, मैं इसको बैक आ जाता हूँ एक बार फिर से, मैं फास्ट रिचार्ज को हटा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग आ गए और प्रोसीड टू यहाँ पे करने का ऑप्शन यहाँ पे आ रहा है, राइट। तो मैं क्या करता हूँ एक बार फिर यहाँ पे इंटरसेप्ट ऑन करता हूँ और यहाँ पे प्रोसीड टू पे पे क्लिक करता हूँ। अब मैं यहाँ पर चेंज करके देखता हूँ चेंज होता है या नहीं होता है। तो वन थाउजेंड यहाँ पे वैल्यू दिख रहा है, राइट। तो यहीं पे मैं कर देता हूँ उसको टेन रुपीज़, इंटरसेप्ट को फॉरवर्ड कर देता हूँ, फिर इसको मैं एक और फॉरवर्ड कर देता हूँ, दो तीन बार फॉरवर्ड कर देता हूँ और मैं इसको ऑफ कर देता हूँ।
ओके, आप देखते हैं ये हो रहा कि नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे दिख तो रहा है पेटीएम रिचार्ज और बिल पेमेंट ऑर्डर टेन रुपीज़, लेकिन ये टेन रुपीज़ में हज़ार रुपये का रिचार्ज थोड़ी होने वाला है, ये तो मुझे भी मालूम है। तो ये चीज़ यहाँ पे काम नहीं करता है क्योंकि पेटीएम इतना बड़ा साइट है तो कैसे ही वल्नरेबल होगा। ओके, तो इस तरीके से हम लोग एक तरीका देख सकते हैं। चलिए और भी तरीका देखते हैं, लाइक कुछ ऑर्डर करने का देखते हैं। लाइक <clears throat> यहाँ पे मैं आया नीचे में और मैं यहाँ पे टेस्टिंग के वे में लेता हूँ, कोई प्रोडक्ट उठाता हूँ, देखता हूँ कुछ बाय होता है कि नहीं होता है। लाइक मैं एग्जांपल लेके चलता हूँ, फ़ोन को देखता हूँ, कोई अच्छा फ़ोन, आईफोन, बहुत सारा फ़ोन यहाँ पे है। मैं कोई महंगा फ़ोन देखता हूँ, लाइक ट्वेंटी थाउजेंड का ये फ़ोन है, ये ओपन हो गया। तो मैं क्या क्या करता हूँ, मैं सोचता हूँ इसको बाई करने का ट्राई करता हूँ, चेंज होता है कि नहीं होता है। तो मैं इंटरसेप्ट को ऑन कर देता हूँ, फिर से इंटरसेप्ट मैंने ऑन कर दिया और मैं यहाँ पे बाई पे क्लिक कर देता हूँ। ओके, बाई पे मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड का फ़ोन है, तो यहाँ पे ट्वेंटी थाउजेंड मैं डाल दिया प्राइस में, फॉरवर्ड करता हूँ। तो यहाँ पे जो भी प्राइस है मुझे डालना होगा ट्वेंटी नाइन्टी नाइन्टी है, ठीक है। यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्टी नाइन्टी डालना होगा, नहीं तो शो नहीं करेगा प्राइस, नाइन्टी नाइन्टी। ओके, <clears throat> अब मैं इसको फॉरवर्ड करता हूँ, फॉरवर्ड फॉरवर्ड। तो यहाँ पर कहीं प्राइस शो ही नहीं हो रहा है, आप लोग देख रहे हैं, तो कुछ इसमें बोल नहीं सकते हम लोग, राइट। कहीं यहाँ पे आपको प्राइस शो किया, लाइक यहाँ पे देख सकते हैं। तो मैं चलिए इसको नाइन्टी नाइन्टी कर देता हूँ एक बार ट्राई करने के लिए, राइट। <clears throat> और मैं इसको फॉरवर्ड करके इंटरसेप्ट को ऑफ कर देता हूँ, ऑफ कर दिया, ओके हो जा। हम्म, और मैं ट्राई करता हूँ यहाँ पे प्राइस वही का वही है। <laughs> तो आप लोग समझ में आ रहा है आप लोग को कि प्राइस चेंज नहीं होता है, क्योंकि ये आपका मतलब क्या वन लेवल वेबसाइट नहीं है, इसके कारण ये प्राइस चेंज नहीं हो रहा है। ओके, तो होप इस क्लास में इतना ही। इसमें वनलेवल नहीं, इसलिए प्राइस चेंज नहीं हुआ, तो आप समझ लीजिए। तो इसमें वनलेवल नहीं, इस टाइप से प्राइस नहीं चेंज होता, कहीं कहीं मतलब एरर आ, आ जाता है, लाइक लिख देता है कि price you can change your price that's reason, मतलब फिर से अपडेट कीजिए, इस टाइप का आ जाता है एरर। तो ये वनलेवल नहीं है, इसलिए प्राइस चेंज नहीं हुआ। तो इस टाइप से हम लोग टेस्टिंग करते हैं हर वेबसाइट पे। तो thank you for watching this class.